गाइस, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज फिर मैं एक नए टॉपिक के साथ हाजिर हूँ। आज का जो हमारा पीपीसी का लेक्चर है वो है receiving stolen property. Rely section four चार सौ दस four four one zero two four one four, चार सौ दस से लेकर चार सौ चौदह तक। अब receiving stolen property, अब ये क्या होता है? अब कोई शख्स, कोई भी शख्स चोरी का माल जो है स्टोलन करता है, चोरी का माल स्टोलन करता है मतलब चोरी करता है बज़रिया थेफ्ट, एक्सटॉर्शन, डकैती या रॉबरी के। अगर कोई भी शख्स इन चार चीज़ों से चोरी का माल स्टोलन करता है तो उससे हम क्या कहेंगे? Receiving stolen property. या हम ऐसे ऐसे इसको ऐसे कह सकते हैं, जब आप कोई भी शख्स माल जो है बज़रिया थेफ्ट के चोरी करता है या एक्सटॉर्शन से कोई चीज़ रिसीव करता है, चोरी करता है, या किसी को जैसे एक्सटॉर्शन में डरा के धमका के कोई चीज़ ले, लेकर उसको उसको रखता है, या डकैती के या रॉबरी के ज़रिए अगर कोई शख्स चोरी करता है इन चार चीज़ों से, चार कंडीशन से, तो वो हम कहेंगे receiving stolen property में फाल करेगा। ये था 410 में उन्होंने डिफ़ाइन किया, कोई भी शख्स अगर उस बज़रिया जो है इन चार चीज़ों से अगर कोई भी चीज़ चोरी करता है तो वो जो है receiving stolen property में फाल कैटेगराइज करेगा। अब 411, अब 411 में बताया गया है कि receiving dishonestly receiving stolen property. अब कोई शख्स बददयानती से जो है वो रिसीव करता है stolen property को, मीन्स अपने पास लेता है, ख़रीदता है वो चीज़। अब उसे पता है कि ये जो है चोरी का माल है। अब वो कोई शख्स, उसे पता भी हो, डिसऑनेस्टली मेलाफाइड इंटेंशन, बदनीयती के साथ अगर वो शख्स उस stolen property को ख़रीदता है, रिसीव करता है, तो अगर कोई शख्स उस प्रॉपर्टी को या उस माल को, कोई भी इमूवेबल प्रॉपर्टी का कोई भी माल हो, अगर वो रिसीव करता है तो अगर कोई शख्स करता है तो उसको जो है तीन साल की सज़ा दी जाएगी और फ़ाइन भी। It's it's depend on court, उसकी डिसीजन पावर है तो वो फ़ाइन भी इम्पोज कर सकता है। अब है 410। 410 में डिफ़ाइन किया गया है कि dishonestly receiving stolen property in commission of डकैती। अब उसमें जो है जो है कोई नाम नहीं बताया, अब इधर एक स्पेसिफाई नाम कर दिया है। कोई भी शख्स डिसऑनेस्टली रिसीविंग डकैती का माल कोई शख्स जो है अपने पास खरीद खरीद करता है। अब कोई भी शख्स, ऐसा शख्स जिसे पता हो बदनीयती के साथ, या उसे पता हो कि वो ये चोरी का माल है। अगर कोई शख्स जो डकैती का माल रिसीव करता है या ख़रीदता है, अगर कोई शख्स ऐसा ख़रीदता है तो उसको जो है दस साल की सज़ा दी जाएगी and also fine will be impose or both. अब है फोर वन थ्री चार सौ तेरह habitually dealing with stolen property. अब कोई शख्स जो है रोज़ के मामूल के हिसाब से उसको डेली ने उसने हैबिट बना दी, आदतन बना दी है, वो डेली जो है कोई शख्स अगर रिसीविंग करता है stolen property को रिसीव जो है ख़रीदता है डेली आदत अपने डेली रूटीन के हिसाब से, तो अगर जो बंदा आदतन अगर कोई शख्स ख़रीदता है, कोई भी stolen property को ख़रीद करता है, तो अगर कोई शख्स अगर उसको पकड़ा जाता है या उसके ख़िलाफ़ एलिगेशन जो है साबित कर देते हैं कोर्ट में, अगर उसको कोर्ट मुलजिम से मुजरिम करार देगी तो जो है उसको दस साल की सज़ा दी जाएगी और उस पर फ़ाइन भी इम्पोज किया जाएगा। उसके बाद है चार सौ चार। अब कोई शख्स जानबूझ के, क्या अब कोई शख्स जानबूझ के कोई चोरी का माल छुपाता है, छुपा कर अपने पास रखता है, क्या अब कोई भी बंदा एक्स वाई जेड कोई भी शख्स अगर कोई चोरी का माल अपने पास छुपा के रखे या किसी ने उसके उसको रखवाने के लिए दिया हो, कोई भी शख्स किसी और ने चोरी की हो, बस उसके पास क्या है, उसके पास रखवाया गया है, चाहे वो गड्ढा खोद के किसी ज़मीन में खोद के रखे या कहीं और जगह पर स्पेसिफाई जगह ना हो, कोई भी जगह हो, कहीं पे भी अगर वो स्पेसिफाई कोई भी थेफ्ट की चीज़, एक्सटॉर्शन की या डकैती की या रॉबरी की, अगर कोई भी शख्स इन चार कंडीशंस की चीज़ों को अपने पास रखता है, इन चार नामजद जो चीज़ें मैंने बताई हैं आपको, अगर कोई भी शख्स इन चीज़ों को अपने पास छुपा के रखे या ख़ुद छुपाए या ख़ुद चोरी करके अपने उस चीज़ को छुपाए या कोई और शख्स उसको देख कर दे रखने के लिए, तो अगर कोई शख्स पकड़ा जाता है या उसके ख़िलाफ़ एलिगेशन साबित होती हैं कोर्ट में, अगर कोर्ट उसको मुलजिम को मुजरिम करार दे या उस प्रोसिक्यूशन जो है उसके ख़िलाफ़ केस साबित कर दे, तो जो है उसको जो है तीन साल की सज़ा दी जाएगी और उसके ऊपर फ़ाइन भी इम्पोज़ किया जा सकता है। और इसके अलावा दोनों बोथ कोर्ट के पास ये जो है डिस्क्रिशनरी पावर है कि वो फ़ाइन भी इम्पोज़ कर सकते हैं और वो जो माल है वो भी उससे ग्रैब किया जाएगा, उससे लिया जा सकता है और उसे वो जिसका होगा उसे वापस दिया जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये आज का जो हमारा लेक्चर है वो आपको समझ आया हुआ होगा। अगर कुछ आपका कोई भी क्वेश्चन हो या कोई भी क्यूरी हो तो मुझे मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछने पूछिएगा और अपने शकील अहमद को दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।